Welcome to exam तक। आज है बीस जुलाई और बीस जुलाई दो हज़ार बीस से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के बारे में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिस्टिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। लास्ट में मैं आपसे एक सवाल भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिए। इसकी पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? चौंतीसवां ला लीगा खिताब किसने जीता? तो चौंतीसवां ला लीगा फुटबॉल टूर्नामेंट जो है उसका खिताब जीता है रियल मैड्रिड ने, ठीक है ना। ये फ्रेंड्स आपको इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। रियल मैड्रिड ने दो एक से ये मैच जीता। फुटबॉल का मैच होता है। ला लीगा जो है वो फुटबॉल की ही एक लीग है जो कि यूरोपियन में खेली जाती है, ठीक है ना, यूरोप में। तो रियल मैड्रिड ने दो एक से ये मैच जीता था। किसको हराया था? तो विला रियल को हराया था, विला रियल को। ओके, तो ये आपको याद रखना है। ये ला लीगा का लोगो है, ये आपको याद रखना है। ला लीगा जो टूर्नामेंट है फुटबॉल खेल से संबंधित है। जैसे इंडिया में I P L होता है उसी तरह से यूरोप में जो जो फ्रेंड्स है ना ला लीगा होती है। ओके, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब बात करें सेकंड क्वेश्चन की। पैरा एथलीट रमेश टीकाराम को कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया। तो कोरोना वायरस के कारण पैरा एथलीट रमेश टीकाराम का निधन हो गया। उन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो उन्हें फ्रेंड्स अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित रमेश टीकाराम का कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया। आप लोग देख सकते हैं उनकी फोटो ए पी जे अब्दुल कलाम के साथ, ठीक है ना। वो पैरा एथलीट थे एंड उन्होंने काफी ज्यादा गोल्ड मेडलिस्ट जीते थे, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। ये जो करंट अफेयर्स के वीडियो होते हैं ये आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। इसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिस्टिक्स जीके मिल जाता है जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। चाहे आप लोग S S C, banking, railway, air force, navy, defence exam, कोई भी एग्जाम देने जाओ, आप लोगों के लिए ये वीडियोस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। दस से पंद्रह मिनट का वीडियो होता है, छोटा सा, डेली जरूर देखिए सुबह उठते ही। ये आपको नॉलेज में काफी ज्यादा इंप्रूव महसूस कराएगा क्योंकि आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिस्टिक्स जीके मिल जाता है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ठीक है ना। अब बात करें थर्ड क्वेश्चन की। सी बी एस ई ने पाठ्यक्रम में ए आई तकनीक को शामिल करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो ए आई तकनीक मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना, ए आई क्या होता है? Artificial intelligence. Okay, तो ये सी बी एस ई ने पाठ्यक्रम में ए आई तकनीक को शामिल करने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो अभी आई बी एम के साथ समझौता किया है, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। सी बी एस ई की फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूं, Central Board of Secondary Education, ठीक है ना। सी बी एस ई की फुल फॉर्म क्या है? Central Board of Secondary Education. इसकी स्थापना कब हुई थी? तो नाइनटीन सिक्सटी टू में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना, नाइनटीन सिक्सटी टू में इसकी स्थापना हुई थी सी बी एस ई की। अब इसके अध्यक्ष कौन है सी बी एस ई के प्रेजेंट टाइम में? तो मनोज आहूजा जो है प्रेजेंट टाइम में सी बी एस ई के अध्यक्ष है। सी बी एस ई का मुख्यालय कहाँ है? तो दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है।
अब सी बी एस ई ने आई बी एम के साथ समझौता किया, तो आई बी एम क्या है ये आपके मन में डाउट रहना चाहिए। तो आई बी एम है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन कॉर्पोरेशन, ठीक है ना, ये आपको याद रखना, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन कॉर्पोरेशन। इसके अभी प्रेजेंट टाइम में सी ई ओ कौन है? तो अरविंद कृष्ण जो है वो प्रेजेंट टाइम में आई बी एम के सी ई ओ हैं। एंड आई बी एम का हेडक्वार्टर का तो न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है ना फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना। न्यूयॉर्क किस नदी के किनारे? तो न्यूयॉर्क जो है हडसन नदी के किनारे, वो भी आपको याद रखना। साथ में मैं जो भी आपको एक्स्ट्रा जानकारी देता हूं ना फ्रेंड्स, ये आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। एंड न्यूयॉर्क में और किसका हेडक्वार्टर है? तो यू एन ओ का हेडक्वार्टर भी न्यूयॉर्क में ही है। ओके, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब बात कर रहे हैं चौथे क्वेश्चन की। हाल ही में किस देश की जी डी पी में चालीस परसेंट से ज्यादा की कमी आई है? तो बहुत बड़ी जी डी पी में कमी आई है, चालीस परसेंट से ज्यादा, इकतालीस पॉइंट दो समथिंग परसेंट की कमी आई है सिंगापुर की जी डी पी में। सिंगापुर में अभी जो है वो आर्थिक हालत ठीक नहीं है, एकदम से खराब हो गई है कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण, क्योंकि सिंगापुर जैसे ये जो देश है ना, ये टूरिज्म पर काफी ज्यादा ये लोग डिपेंड थे, इनकी इकोनॉमी। तो अभी जो है कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण जो है अर्थव्यवस्था इनकी काफी ज्यादा खराब हो चुकी है इन देशों के, ठीक है ना। तो सिंगापुर की अर्थव्यवस्था काफी ज्यादा खराब हो चुकी है। अब सिंगापुर की बात है तो सिंगापुर के प्रधानमंत्री कौन है? ली सियन लुंग जो है सिंगापुर के प्रेजेंट टाइम में प्रधानमंत्री है। अभी यहाँ पर इलेक्शन हुआ था और इन्होंने दूसरी बार जीत हासिल की है। सिंगापुर की मुद्रा क्या है? तो सिंगापुर डॉलर जो है यहाँ की मुद्रा है। सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर ही है। ओके, तो यह भी आपको याद रखना है। सिंगापुर के राष्ट्रपति कौन है? तो हलीमा याकूब जो है सिंगापुर की राष्ट्रपति है, तो यह भी आपको याद रखना। फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब बात करें पांचवें क्वेश्चन की। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ नया व्यापार मार्ग खोलने की घोषणा की है? तो अभी भारत ने किस देश के साथ नया व्यापार मार्ग खोलने की घोषणा की है? तो ये किया है भूटान में, ठीक है ना। भूटान के साथ जो पश्चिम बंगाल का बॉर्डर लगता है वहां पर ये नया व्यापार मार्ग खोला जाएगा भूटान और भारत के बीच में। भूटान जो है भारत के कितने स्टेट के साथ बॉर्डर बनाता है? तो चार स्टेट के साथ बॉर्डर बनाता है, अरुणाचल प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल और सिक्किम के साथ, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। अब बात भूटान की आई तो भूटान की राजधानी मैं आपको बता दूं थिम्पू जो है यहाँ की राजधानी है। प्रधानमंत्री प्रेजेंट टाइम में भूटान के कौन है? लोते त्रेरिंग यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। ओके, तो ये आपको याद रखना, नाम अजीब है बट याद रखना है, लोते तेत्रिंग। ओके, इसकी मुद्रा कौन है? तो गुलत्रुम यहाँ की मुद्रा है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स सभी पॉइंट्स आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो भी मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताता हूँ वो तो इंपॉर्टेंट ही होते हैं। ओके, चलिए अब बात करें छठे क्वेश्चन की। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने, अभी प्रेजेंट टाइम में रेल मंत्री कौन है? तो पीयूष गोयल है, ठीक है ना। ये आपको याद रखना के अनुसार भारतीय रेलवे का हंड्रेड परसेंट विद्युतीकरण कब हो जाएगा, यानी कि हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन कब तक हो जाएगा भारतीय रेलवे का? तो आने वाले साढ़े तीन वर्षों में भारतीय रेलवे का हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन हो जाएगा, ये कहना है रेल मंत्री पीयूष गोयल का, जिन्होंने हाल ही में ये स्टेटमेंट दिया है, ठीक है ना।
पूरी Indian railway hundred percent electrification हो जाएगी। ओके, तो ये इसके अनुसार है। अब भारतीय रेलवे में, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? तो अठारह सौ तिरपन में हुई थी। भारत की पहली रेल चली थी बॉम्बे से ठाणे के बीच में, ठीक है ना, तो वो भी आपको याद रखना। अभी भारतीय रेलवे में कितने जोन है? तो अट्ठारह रेलवे जोन है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट फ्रेंड्स सभी पॉइंट्स। चलिए अब बात कर रहे हैं सातवें क्वेश्चन की। हाल ही में पहला ऑनलाइन निष्ठा कार्यक्रम किस राज्य में शुरू किया गया? तो जो निष्ठा कार्यक्रम है ये क्या है, टीचर्स को ट्रेनिंग देने का ये कार्यक्रम है, टीचर्स को कि उनको किस तरह से स्टूडेंट्स को अच्छे तरीके से पढ़ाना चाहिए, ठीक है ना। तो ये है निष्ठा कार्यक्रम, पहले से ही काफी सारे स्टेट्स में चल रहा है, बट आंध्र प्रदेश जो है पहला स्टेट है जिसने ये ऑनलाइन कर दिया है निष्ठा कार्यक्रम, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना, कौन सा स्टेट है, आंध्र प्रदेश। अब बात आंध्र प्रदेश की आई है तो आंध्र प्रदेश की गवर्नर कौन है, विश्वभूषण हरिचंद्रन प्रेजेंट टाइम में आंध्र प्रदेश के गवर्नर है। मुख्यमंत्री कौन है, वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो है मुख्यमंत्री हैं। राजधानी कौन सी है, तो अभी यहाँ की राजधानी हैदराबाद है, बट आने वाले टाइम में अमरावती होगी एंड अमरावती के साथ साथ दो और राजधानी होगी, विशाखापट्टनम एंड कुरनूल, यहाँ की दो और राजधानी होगी, ठीक है ना। तो टोटल मिलाकर तीन राजधानियां होगी अमरावती की, बट अभी प्रेजेंट टाइम में इसकी हैदराबाद ही राजधानी है। ओके, तो ये बात आपको याद रखनी है आंध्र प्रदेश से संबंधित। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की। हाल ही में किस राज्य में स्मृति वन का उद्घाटन किया गया? तो स्मृति वन जो है वो त्योहार है वहां का, उत्तराखंड राज्य का, जिसकी अभी उद्घाटन किया है उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर प्रेजेंट टाइम में जो है त्रिवेंद्र सिंह रावत उन्होंने। ओके, तो ये आपको याद रखना है। उत्तराखंड के प्रेजेंट टाइम में बात करते हैं अगर, तो प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री कौन है, त्रिवेंद्र सिंह रावत। राज्यपाल कौन है, बेबी रानी मौर्य। भाषा कौन सी है, तो ऑफिशियल रूप से हिंदी भाषा है, फर्स्ट एंड सेकंड लैंग्वेज जो है संस्कृत है। ओके, इसकी राजधानी है देहरादून एंड गैरसैंण को नई ग्रीष्मकालीन राजधानी बनी है। उत्तराखंड के प्रमुख नेशनल पार्क कौन से हैं, तो Jim Corbett national park Uttarakhand का नेशनल पार्क है, प्रमुख नेशनल पार्क है भारत का, ठीक है ना, वो आपको याद रखना। उसके अलावा फूलों की घाटी नेशनल पार्क भी उत्तराखंड में है। उसके अलावा नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क भी उत्तराखंड में है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी। स्मृति वन के बारे में मैंने आपको बता दिया, ये वहां का त्योहार है, मानसूनी सीजन में वहां पर त्योहार आता है एंड इसी त्योहार के अंतर्गत इस स्मृति वन का उद्घाटन किया है उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर ने। ओके, तो अभी हमने कल ही के वीडियो में बताया था आपको कि वेस्ट टू एनर्जी के तहत जो है उत्तराखंड कचरे से बिजली बनाने वाला स्टेट भी बन गया है उत्तराखंड, ठीक है ना, तो वो भी आपको याद रखना वेस्ट टू एनर्जी पहल के तहत। चलिए अब बात करें नाइन्थ क्वेश्चन की, किस राज्य ने हाल ही में health services on your door step, health services on your door step पहल की शुरुआत की है? महाराष्ट्र राज्य ने, ठीक है ना। ये जो है कोरोना वायरस पेशेंट के इलाज के लिए घर घर ये अभियान है, health services on your door step, ठीक है ना। तो ये महाराष्ट्र राज्य में शुरू की गई। अब महाराष्ट्र की बात है तो राजधानी क्या है? बॉम्बे यहाँ की राजधानी है, ठीक है ना। इसके अलावा नागपुर भी यहाँ की राजधानी है। गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी प्रेजेंट टाइम में गवर्नर है महाराष्ट्र के। मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री है, जो कि कौन सी पार्टी से है? तो शिवसेना जो है उनकी पार्टी से है उद्धव ठाकरे। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, सभी पॉइंट्स आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। करंट अफेयर्स का वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब मैं आपको कल के सवाल का आंसर देता हूं, आज का नया सवाल पूछता हूं। कल मैंने आपको क्वेश्चन पूछा था किस राज्य की पुलिस ने साइबर नाम से अभियान शुरू किया है, ये मैंने आपको कल क्वेश्चन पूछा था। तो साइबर जो अभियान है ये क्या है? महिलाओं और बच्चों के खिलाफ जो ऑनलाइन अपराध होता है उसके खिलाफ उसको रोकने के लिए साइबर नाम का अभियान शुरू किया था तेलंगाना राज्य की पुलिस ने, ठीक है ना। तो ये आपको याद करना था। एंड आज का क्वेश्चन कौन सा है? भारत ने किस देश के साथ साइबर सुरक्षा सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो भारत ने किस देश के साथ साइबर सिक्योरिटी सहयोग के लिए साइन किए हैं? तो ये आपको उस देश का नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। एंड जितनी ज्यादा डिटेल आपको पता हो जरूर लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। पी डी एफ और क्विज के लिए टेलीग्राम चैनल में जाना। जब मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।